जॉन स्टुअर्ट मिल, भाग तीन। मैं KOUSHAL KUMAR SAIN, assistant professor political science, Babu Shobharam government arts college Alwar. इस अंक में हम मिल के स्वतंत्रता संबंधी विचारों का अध्ययन करेंगे। आ, मिल ने अपनी स्वतंत्रता संबंधी विचार अपनी पुस्तक स्वतंत्रता पर निबंध ऐसे ऑन लिबर्टी में प्रस्तुत किए हैं। उसने इस ग्रंथ में व्यक्ति की स्वतंत्रता के अर्थ, प्रकार, महत्व एवं आवश्यकता पर इतने अधिक तर्कपूर्ण ढंग से लिखा है कि मिल को प्राय व्यक्ति की स्वतंत्रता का दूत कहा जाता है। किंतु बार्कर का मत है कि वह सारहीन स्वतंत्रता का दूत है। वस्तुतः मिल ने स्वतंत्रता के नकारात्मक पक्ष पर अत्यधिक बल दिया है और सकारात्मक पक्ष की उपेक्षा की है। मिल ने स्वतंत्रता पर अपने विचार अपनी पुस्तक ऐसे ऑन लिबर्टी में प्रस्तुत किए हैं। मिल व्यक्ति की स्वतंत्रता का अत्यधिक समर्थन करता है और प्राय व्यक्ति को अत्यधिक स्वतंत्रता देने के पक्ष में है। वह स्वतंत्रता के नकारात्मक पक्ष का समर्थन करता है, जिसे मिल, जिसे बार्कर सारहीन स्वतंत्रता कहता है, क्योंकि सही मायने में नकारात्मक स्वतंत्रता का उपयोग नहीं किया जा सकता। स्वतंत्रता के दो प्रकार हैं, नकारात्मक स्वतंत्रता और सकारात्मक स्वतंत्रता। नकारात्मक स्वतंत्रता ऐसी स्वतंत्रता है जो बंधनहीनता या जिसे स्वच्छंदता की स्थिति भी कहते हैं, जिसमें राज्य का हस्तक्षेप बिल्कुल नहीं होता। ऐसी स्वतंत्रता नकारात्मक स्वतंत्रता होती है। मिल ऐसी ही स्वतंत्रता के समर्थक हैं, जबकि इतिहास साक्षी है कि व्यक्ति सकारात्मक स्वतंत्रता का ही उपभोग कर सकता है। लेकिन मिल ने नकारात्मक स्वतंत्रता के जिस पक्ष का को उजागर किया है, हम उसका अध्ययन इस अंक में करते हैं। अब है मिल की स्वतंत्रता की परिभाषा एवं अर्थ। मिल ने स्वतंत्रता को परिभाषित करते हुए लिखा है, स्वतंत्रता प्रत्येक व्यक्ति की स्वयं पर प्रभुता है।
विद्यार्थी ध्यान देंगे कि मिल ने अपनी स्वतंत्रता को परिभाषित करते हुए लिखा है कि स्वतंत्रता व्यक्ति की स्वयं पर प्रभुता है, अर्थात व्यक्ति अपने मतलब व्यक्ति अपने ऊपर अप, अपना राजा स्वतंत्रता को मानता है। अर्थात व्यक्ति के कार्यों में हस्तक्षेप नहीं होनी चाहिए क्योंकि व्यक्ति अपने हित को समझता है। इसका सरल अर्थ है कि व्यक्ति स्वयं से संबंधित कार्यों में पूर्णतः स्वतंत्र है, किंतु अन्यों से संबंधित मामलों में उसकी स्वतंत्रता सीमित है। मिल कहता है कि जो व्यक्ति के खुद से संबंधित कार्य हैं, उनमें उसे पूर्ण स्वतंत्रता दी जानी चाहिए, जब तक कि वे दूसरे के कार्यों को या दूसरे की स्वतंत्रता को में बाधा नहीं डालें। यदि व्यक्ति के स्वयं से संबंधित कार्य दूसरे के कार्यों में बाधा डालते हैं तो उसकी स्वतंत्रता को सीमित की जानी चाहिए, अन्यथा व्यक्ति के स्वयं से संबंधित स्वतंत्रता पर कोई प्रतिबंध नहीं होना चाहिए। मिल के अनुसार स्वतंत्रता के प्रकार, पहला है विचारों की स्वतंत्रता और दूसरा है कार्यों की स्वतंत्रता। तो सबसे पहले हम विचारों की स्वतंत्रता का अध्ययन करते हैं, जो मिल ने व्यक्ति की विचार संबंधी स्वतंत्रता पर किसी भी प्रकार के नियंत्रण का तीव्र विरोध किया है। उसका मत है कि व्यक्ति को प्राप्त विचारों की पूर्ण स्वतंत्रता मात्र व्यक्ति के हित में नहीं है, अपितु समाज के हित में भी है। इससे व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास होता है और व्यक्तियों के सहयोग से समाज बना है, अतः इससे समाज का भी विकास होता है। मिल की मान्यता है कि व्यक्ति को विचार करने की पूरी स्वतंत्रता होनी चाहिए, तभी नए विचारों का आगमन राज्य में या समाज में होता है और जो राज्य के विकास में योगदान देते हैं। तो व्यक्ति को पूर्ण स्वतंत्रता दी जानी चाहिए ताकि व्यक्ति खुद के विकास के साथ साथ, क्योंकि व्यक्तियों से समाज का निर्माण या राज्य का निर्माण होता है, तो उसी से जब व्यक्ति खुद का विकास होगा तो राज्य का भी विकास होगा। विचार संबंधी स्वतंत्रता के संबंध में मिल ने निम्नलिखित तथ्यों पर बल दिया है। पहला, स्थापित परंपरा व धारणा के विरुद्ध विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता।
सत्य की खोज के संदर्भ में मिल का मत है कि स्थापित परंपरा, धारणा व विश्वास के विरुद्ध अपना मत प्रकट करने की व्यक्ति को पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त होनी चाहिए और उसकी इस स्वतंत्रता पर किसी भी प्रकार का नियंत्रण नहीं लगाया जाना चाहिए। नए विचारों के आगमन के लिए ज़रूरी है मिल के अनुसार कि जो धारणाएँ, परंपराएँ या विश्वास चले आ रहे हैं, उनके विरुद्ध व्यक्ति अपना मत प्रकट करे, तभी नए विचारों का आगमन समाज में होता है और उसकी इस स्वतंत्रता पर किसी भी प्रकार के का नियंत्रण नहीं होना चाहिए। मिल के अनुसार व्यक्ति को मात्र विश्वास पर आधारित ऐसे सत्य के विरुद्ध अपने विचार प्रकट करने की पूर्ण स्वतंत्रता होनी चाहिए। मिल ने कहा भी है कि जब व्यक्ति स्थापित परंपराओं, धारणाओं, विश्वासों के विरुद्ध अपने मत प्रकट करता है तो व्यक्ति का तीव्र विरोध होता है, किंतु बाद में समाज उस सत्य को स्वीकार करता है। मिल ने उदाहरण भी दिया है कि सुकरात को मृत्युदंड दिया गया, वो इसलिए कि उन्होंने स्थापित परंपरा के विरुद्ध सत्य बोल दिया, लेकिन बाद में समाज ने स्वीकार किया कि सुकरात सही थे। तो इस प्रकार स्थापित परंपरा और इनके परंपरा विश्वासों के विरुद्ध व्यक्ति को अपने विचार प्रकट करने की पूर्ण स्वतंत्रता होनी चाहिए। दूसरा, परस्पर विरोधी विचारों की अभिव्यक्ति का महत्व। किसी भी समय में किसी एक ही विषय से संबंधित विभिन्न विचार पाए जाते हैं। किसी एक विचार के समर्थक व्यक्तियों की दृष्टि में स्वयं अपने विचार सत्य तथा अन्यों के विचार असत्य हो सकते हैं, किंतु वास्तव में सत्य क्या है इसकी परीक्षा तो इन समस्त विचारों की आपसी तुलना द्वारा की जा सकती है। अतः सत्य से संबंधित किसी भी पक्ष की विचार संबंधी स्वतंत्रता को नियंत्रित नहीं किया जाना चाहिए। तीसरा है, सनकी व्यक्तियों को भी विचारों की स्वतंत्रता दी जानी चाहिए। मिल की विचार संबंधी स्वतंत्रता का मिल व्यक्ति की विचार संबंधी स्वतंत्रता का इतना समर्थक है कि उसका मत है कि यदि किसी विषय पर संपूर्ण मानव जाति का एक ही विचार हो यदि किसी विषय पर संपूर्ण मानव जाति का एक ही विचार हो, किंतु मात्र कोई एक व्यक्ति उस विचार से असहमत है तो उस एक व्यक्ति को भी अपने विचार प्रकट करने की पूर्ण स्वतंत्रता होनी चाहिए। इस बारे में मिल का कथन है, यदि किसी एक व्यक्ति को छोड़कर संपूर्ण मानव जाति का एक विचार हो तो भी संपूर्ण मानव जाति द्वारा उस व्यक्ति को चुप करना न्याय संगत नहीं होगा। जिस प्रकार उस व्यक्ति के पूर्ण शक्ति संपन्न होने की दशा में उसके द्वारा संपूर्ण मानव जाति को चुप करना न्याय संगत नहीं होगा। मिल का कथन है कि दस सन की व्यक्तियों में से नौ व्यक्ति पूर्णतः मूर्ख सिद्ध हो सकते हैं, किंतु संभव है कि दसवां व्यक्ति मानव जाति के लिए इतना लाभदायक सिद्ध हो जितने अनेक साधारण मनुष्य मिलकर भी नहीं हो सकते। वस्तुतः इतिहास में ऐसे उदाहरण देखे भी हैं कि वैज्ञानिक गैलीलियो तथा राजनीतिक विचारक रूसो को उनके जीवन काल में सन की जैसा दर्जा ही प्राप्त था, किंतु आज मानव जाति उनके विचारों का सम्मान करती है। चौथा है, विचारों की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध की नीति हानिकारक होती है। मिल का मत है कि विचारों की स्वतंत्रता से सत्य की खोज में मदद मिलती है और इससे नागरिकों की बुद्धि, विवेक, आत्मा, मन व चरित्र आदि का विकास होता है, किंतु जब विचारों की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगाया जाता है तो इन क्षेत्रों पर विपरीत असर पड़ता है। इस प्रकार ये मिल के विचार संबंधी स्वतंत्रता थी। दूसरी मिल ने कार्य संबंधी स्वतंत्रता पर अपने विचार प्रकट किए हैं, जिनमें पहला है विचार की स्वतंत्रता की अनुपूरक स्वतंत्रता, मतलब कार्य संबंधी स्वतंत्रता मनुष्य की विचार संबंधी स्वतंत्रता की अनुपूरक है। मिल ने कार्य की स्वतंत्रता का भी महत्व स्वीकारा है, जो विचार की स्वतंत्रता का अनुपूरक है। यह व्यक्ति के संपूर्ण व्यक्तित्व के विकास के लिए आवश्यक है और इसके लिए भी व्यक्ति के सुख में वृद्धि और इससे भी व्यक्ति के सुख में वृद्धि होती है और अंत में संपूर्ण समाज का भी लाभ होता है।
दूसरा है, दोनों प्रकार की स्वतंत्रता की सीमा में अंतर है। मिल के अनुसार जहाँ विचार की स्वतंत्रता पूर्णतः समाज निरपेक्ष हो सकती है, वहीं कार्य की स्वतंत्रता एक बड़ी मात्रा में समाज सापेक्ष होती है। अर्थात विचारों की स्वतंत्रता पर मिल किसी भी प्रकार का नियंत्रण स्वीकार नहीं करता, अर्थात वह समाज के विरोधी हो सकती है, किंतु कार्य की स्वतंत्रता समाज के सापेक्ष होती है। विचार की स्वतंत्रता का अन्य व्यक्तियों पर केवल अप्रत्यक्ष प्रभाव पड़ता है, अतः समाज द्वारा इसे किसी भी रूप में मर्यादित या प्रतिबंधित नहीं किया जा सकता है। किंतु व्यक्ति के कार्य की स्वतंत्रता का अन्य व्यक्तियों के हितों पर विपरीत प्रभाव पड़ सकता है और इस स्थिति में इस स्वतंत्रता को मर्यादित या प्रतिबंधित किया जा सकता है। मान लो कोई व्यक्ति ऐसा कार्य कर रहा है जिससे दूसरे व्यक्ति की स्वतंत्रता का हनन होता है, तो मिल कहता है कि कार्य की स्वतंत्रता को दूसरे के कार्य में बाधा होने पर सीमित किया जा सकता है। तीसरा है, कार्य की स्वतंत्रता की धारणा दो प्रकार के कार्य मानती है। पहला स्वविषयक कार्य और दूसरा है परविषयक कार्य। स्वविषयक कार्य संबंधी स्वतंत्रता का पक्ष मिल के अनुसार अपने ऊपर, अपने शरीर व मस्तिष्क पर व्यक्ति की सत्ता सर्वोपरि है। अतः उन समस्त कार्यों को करने में व्यक्ति को पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त होनी चाहिए जिनका संबंध केवल उसी के जीवन से है और जिनका कोई भी प्रभाव केवल उसी पर पड़ता है। मिल व्यक्ति के इस श्रेणी के कार्यों को स्वविषयक कार्य कहता है। मिल इस प्रकार के कार्यों में खाना, पहनना, सोना, धार्मिक कर्म आदि को सम्मिलित करता है। उसका यह भी मत है कि किसी भी व्यक्ति द्वारा अपने घर में शराब पीना और जुआ खेलना भी स्वविषयक कार्य ही हो सकते हैं, क्योंकि इन कार्यों का अन्य पर विपरीत प्रभाव नहीं पड़ता। दूसरा है परविषयक कार्य। मिल ने व्यक्ति के उन सभी कार्यों को परविषयक कार्य माना है जिनका प्रभाव अन्य व्यक्तियों पर पड़ता है। जब व्यक्ति के किसी परविषयक कार्य का प्रभाव अन्यों के हितों के प्रतिकूल होता है, तब समाज को अधिकार होता है कि वह व्यक्ति की कार्य की स्वतंत्रता को मर्यादित या सीमित कर दे। इस प्रकार के प्रतिबंधों का उद्देश्य होता है किसी व्यक्ति को ऐसे कार्यों को करने से रोकना जिनसे दूसरे की स्वतंत्रता, दूसरे व्यक्तियों की स्वतंत्रता का हनन होता है। मिल ने उन कारणों का उल्लेख किया है जिनके आधार पर व्यक्ति की कार्य संबंधी स्वतंत्रता को प्रतिबंधित किया जा सकता है, जैसे अन्यों की स्वतंत्रता पर प्रतिकूल प्रभाव होने पर।
मिल उदाहरण देता है इस संबंध में कि यदि कोई व्यक्ति शराब पीकर स्वयं की हानि करता है तो उसकी स्वतंत्रता पर कोई प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता है, किंतु जब वह शराब पीकर अन्यों को हानि पहुंचाता है तो उसकी स्वतंत्रता को प्रतिबंधित किया जाना चाहिए। दूसरा है राष्ट्र की रक्षा हेतु। जब युद्ध की स्थिति हो अथवा आंतरिक अराजकता हो तो सर्वप्रमुख आवश्यकता होती है राष्ट्र की रक्षा। अतः मिल मानता है कि राष्ट्र संकट की घड़ी में व्यक्ति की स्वतंत्रता को प्रतिबंधित किया जा सकता है। तीसरा, कर्तव्यों की पालना हेतु। जब व्यक्ति अपने किसी आधारभूत कर्तव्य का पालन नहीं करे तो राज्य उस व्यक्ति को अपने कर्तव्य की पालना के लिए मजबूर कर सकता है और इस बारे में उसे दंडित भी कर सकता है। मिल के स्वतंत्रता संबंधी विचारों की आलोचना। पहला, सारहीन स्वतंत्रता का प्रतिपादन। मिल ने समाज निरपेक्ष स्वतंत्रता की धारणा को स्वीकारा है। ऐसे व्यक्ति की कल्पना करता है जो स्वयं में पूर्ण व स्वतंत्र इकाई है। इसलिए वह मानता है कि व्यक्ति अपने हित को समझने में और उन्हें प्राप्त करने में समर्थ है। समाज ऐसे व्यक्तियों का मात्र योग है। इस प्रकार उसका दृष्टिकोण व्यक्तिवादी है। वह समाज की सावयव प्रकृति से अपरिचित है। वह व्यक्ति व समाज की पारस्परिक घनिष्ठता को भी नहीं समझ सकता। सच्चाई यह है कि व्यक्ति व समाज एक दूसरे पर आश्रित हैं और एक के अभाव में दूसरे की कल्पना नहीं की जा सकती। दूसरा है अधिकारों के अभाव में स्वतंत्रता का उल्लेख। अधिकार एवं स्वतंत्रता घनिष्ठ रूप से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। एक के अभाव में दूसरे की कल्पना नहीं की जा सकती है। मिल ने मात्र व्यक्ति की स्वतंत्रता की चर्चा की है और उसके अधिकारों का उल्लेख नहीं किया है। तीसरा, राज्य व व्यक्ति की स्वतंत्रता में विरोधी संबंधों की धारणा। मिल एक व्यक्तिवादी विचारक है और उसने व्यक्ति व राज्य के हितों में विरोध की धारणा को स्वीकारा है। अतः उसका मत है कि राज्य का हस्तक्षेप व्यक्ति की स्वतंत्रता को सीमित करता है, किंतु उसका यह मत सत्य नहीं है। वास्तविकता यह है कि राज्य व व्यक्ति में कोई विरोध नहीं है, वे एक दूसरे के अनुपूरक हैं और राज्य में रहकर ही व्यक्ति अपनी वास्तविक स्वतंत्रता का उपभोग कर सकता है। चौथा है, व्यक्ति अपने हित का श्रेष्ठ निर्णायक नहीं। जहाँ व्यक्तिवाद यह मान के चलता है कि व्यक्ति अपने हित का बारे में जितना अच्छा जानता है उतना दूसरा व्यक्ति नहीं जानता। मिल भी इसी प्रकार मान के चलते हैं कि आज के किंतु आज के जटिल आर्थिक समाज में एक सामान्य व्यक्ति के लिए न तो सदैव अपने हित को पूर्ण रूप से समझना संभव है और न ही उसे अन्यों की मदद के बिना प्राप्त करना संभव है। अगला है सनकी व्यक्तियों की स्वतंत्रता का समर्थन अनुचित। मिल ने विचार की स्वतंत्रता के नाम पर सनकियों को भी पूर्ण वैचारिक स्वतंत्रता देने का समर्थन किया है, किंतु आधुनिक मनोविज्ञान बताता है कि सनकी व्यक्ति विकृत मस्तिष्क वाले होते हैं और इसलिए ये कहा जा सकता है कि ऐसे व्यक्तियों को विचार अभिव्यक्ति की पूर्ण स्वतंत्रता देना समाज व राज्य के हित में नहीं होगा। इस प्रकार ये विचार मिल के स्वतंत्रता पर ये जो विचार थे, इनका अध्ययन हमने इस अंक में किया। धन्यवाद।